आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले एक अपील 18 साल से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों पर निशुल्क राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवा श्रोताओं से हमारा आग्रह है कि कोविड रोधी टीका लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक जरूरी न हो घर से बाहर न निकलें और तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएँ, साफ सफाई रखें, साथ ही टीका अवश्य लगवाएँ। कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है zero double one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से गुजरात के ऐतिहासिक सोमनाथ मंदिर में तिरासी करोड़ रुपए की लागत की विभिन्न परियोजनाओं का शुभारंभ करेंगे और आधारशिला रखेंगे। इसमें करीब एक किलोमीटर लंबा समुद्र दर्शन मार्ग भी शामिल है। मंदिर के पीछे उनचास करोड़ रुपए की लागत से बने इस मार्ग पर सुंदर रोशनी, बैठने के लिए बेंच, रंगीन चारपाइयां आदि की सुविधा दी गई है। इसी तरह प्राचीन कलाकृतियों के संग्रह के लिए पचहत्तर लाख रुपए के खर्च से एक संग्रहालय बनाया गया है, जबकि पुराने सोमनाथ मंदिर का नवीनीकरण कर इसे अहिल्याबाई होलकर मंदिर का नाम दिया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज बीस हजार चार सौ इक्यासी बाढ़ प्रभावित परिवारों को तेईस करोड़ उन्नीस लाख रुपए की राहत राशि का वितरण करेंगे। मुख्यमंत्री श्योपुर और शिवपुरी जिले के बाढ़ प्रभावित नागरिकों से संवाद भी करेंगे। वे इस दौरान स्थानीय प्रशासन द्वारा बाढ़ प्रभावितों को हुई क्षति के बाद अब तक दी गई राहत के संबंध में भी जानकारी देंगे। मुख्यमंत्री शासकीय भवनों सहित विभिन्न निजी मकानों को हुई क्षति की जानकारी भी प्राप्त करेंगे और किसान प्रतिनिधियों से फसलों को हुए नुकसान के बारे में चर्चा करेंगे। केंद्रीय नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने इंदौर में आज बताया कि मध्यप्रदेश में एविएशन के क्षेत्र में तेजी से काम किया जा रहा है। जन आशीर्वाद यात्रा के तहत इंदौर आए श्री सिंधिया ने बताया कि एक सितंबर तक मध्यप्रदेश से सड़सठ नई फ्लाइट शुरू हो रही हैं। एक हफ्ते में इंदौर को ग्वालियर और जबलपुर से हवाई रूट से जोड़ दिया जाएगा। जन आशीर्वाद यात्रा से पहले उन्होंने भाजपा कार्यालय में राजमाता स्वर्गीय विजयाराजे सिंधिया की प्रतिमा पर माल्यार्पण के बाद शहर के वरिष्ठ नागरिकों से मुलाकात की। देश में दो से अठारह साल तक की आयु के बच्चों के लिए कोविड वैक्सीन अक्टूबर से उपलब्ध हो जाएगी। पुणे के राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान के निदेशक प्रिया अब्राहम ने बताया है कि बच्चों में कोवैक्सीन के दूसरे और तीसरे चरण के परीक्षण के परिणाम शीघ्र नियामक को सौंपे जाएँगे। उधर जायडस कैडिला की वैक्सीन भी आने वाली है।
राज्य सरकार द्वारा सौर ऊर्जा उत्पादकों के लिए 24 अगस्त को मिंटो हॉल में कार्यशाला आयोजित की जा रही है। कार्यशाला का उद्देश्य प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महाअभियान पीएम कुसुम आय योजना के किसानों की जिज्ञासाओं का समाधान करना है। इसमें विभिन्न निर्माता कंपनियां, कंसल्टेंट, बैंक प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। केंद्र सरकार द्वारा कुसुम आय योजना के तहत प्रदेश में कुल 300 मेगावाट क्षमता का आवंटन किया गया है। केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय भोपाल परिसर में संस्कृत महोत्सव सप्ताह का उद्घाटन आज किया गया। ऑनलाइन आयोजित किए जा रहे इस संस्कृत महोत्सव सप्ताह के शुभारंभ में केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय श्रृंगेरी परिसर के निदेशक प्रोफेसर सुब्रॉय भट्ट मुख्य अतिथि थे। वहीं श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय नईदिल्ली के डॉक्टर अशोक थपलियाल सारस्वत अतिथि और केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय भोपाल परिसर के निदेशक प्रोफेसर जे भानुमूर्ति ने कार्यक्रम की अध्यक्षता की। उधर एक संदेश में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने संस्कृत सप्ताह के आयोजन पर कहा कि इसका लोगों में विशेषकर युवाओं में हमारी सांस्कृतिक परंपरा के प्रति नवीन रुचि और नए उत्साह को उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण योगदान होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा की आज जयंती है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की है। शहडोल के पॉलिटेक्निक मैदान में कल आयोजित एक दिवसीय रोजगार मेले में छह सौ पिचासी युवाओं को रोजगार दिया गया है। कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के महाअभियान में सतना जिले के मझगवां जनपद की बीरपुर ग्राम पंचायत भी शत प्रतिशत टीकाकृत पंचायत बन गई है। होशंगाबाद जिले में आज पवन केंद्रों में कोवैक्सीन और कोविशील्ड के कुल तेरह हजार डोज लगाए जा रहे हैं। टीकमगढ़ जिले में स्कूल छोड़ने वाले बच्चों के पुनः प्रवेश के लिए अभियान चलाया जा रहा है। गुना जिले में राष्ट्रीय सद्भावना दिवस के अवसर पर कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में एकता और सद्भावना की शपथ दिलाई गई। शिवपुरी जिले में बाढ़ प्रभावित चौदह व्यक्तियों को छप्पन लाख की राहत राशि प्रदान की गई। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।